हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel PYPFPEB में। दोस्तों मैं KAMLESH SAHU और मैं आज आपको अपना PROFESSIONAL EXAMINATION BOARD का Jail Vibhag वन विकास राज्य Van Vikas Nigam Ltd भोपाल के कंबाइंड Recruitment Test 2017 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूं। दोस्तों आज हम यहां पुनः GENERAL SCIENCE के कुल 20 क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि आगामी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या पूछे गए हैं उनके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर रहते हैं वह रैंडमली एग्जाम में रिपीट होते हैं। अभी मैं आपको कम से कम यहाँ पर 600 प्लस अर्थात 600 से ज़्यादा जेल प्रहरी के ही पुराने पेपर को सॉल्व कराने का प्रयास कर रहा हूँ। दोस्तों आप यकीन मानिए जिस दिन जिस दिन आप पेपर एग्जाम हॉल में होंगे या पेपर देंगे उस टाइम पर आपको समझ में आएगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपको लग रहा है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से कुछ फ़ायदा नहीं होगा तो यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप एग्ज़ाम, अगर आपने फॉर्म फिल किया है और अगर आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। जिस दिन आप एग्ज़ाम देकर वापस आएंगे उस दिन आप खुद बोलेंगे कि 10 से 12 क्वेश्चन यहीं से आए थे। आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का हमारा पहला क्वेश्चन जो कि GENERAL SCIENCE का क्वेश्चन है, आपको बताना है निम्नलिखित में से किस स्थान पर चक्रवात आने की संभावना नहीं होती। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि भारत के अमृतसर हमारा फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। यहाँ पर चक्रवात आने की संभावना नहीं होती। दोस्तों चूंकि इस क्वेश्चन में चक्रवात के बारे में पूछा गया है, अतः मैं आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश में आपदा से संबंधित एक संस्थान है जिसको हम डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स के नाम से जानते हैं। यह मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। इसकी स्थापना 19 नवंबर 1987 को हुई थी। दोस्तों आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश में जो आपदा प्रबंधन संस्थान, आपदा प्रबंधन संस्थान की स्थापना कब हुई थी, यह क्वेश्चन एग्जाम की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है। आपको याद रखना है कि इसकी स्थापना 1987 में हुई थी। इसका मुख्यालय मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर और, दूसरा क्वेश्चन जो कि हमारा अम्लीय शक्ति के बारे में बताना है, अम्ल क्षार से संबंधित है। आपको बताना है कि अम्लीय शक्ति के संदर्भ में कौन सा निम्न में से एक सही बढ़ते क्रम में है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि हमारा इसका राइट आंसर सेकंड ऑप्शन है। अब मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर क्यों है। दोस्तों आपको याद रखना है कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की वैल्यू सबसे ज्यादा रहती है, इस प्रकार इसकी पीएच वैल्यू या एसिडिक नेचर इसका सबसे ज्यादा रहता है, इसके बाद एसिटिक अम्ल का रहता है और इसके बाद जल का रहता है। दोस्तों आपको याद रखना है कि हमारे आमाशय रहता है, आमाशय में जठर रस निकलता है जो कि एसिडिक नेचर का रहता है, जिसकी पीएच वैल्यू 1.2 रहती है। वहीं इसके बाद एसिडिक एसिड की रहती है और हमारा जो जल रहता है, पोर्टेबल वाटर रहता है जिसको हम नॉर्मली यूज करते हैं, उसकी पीएच वैल्यू 6.5 से 8.5 तक रहती है। चूंकि इस क्वेश्चन में आपको आपको एक ऑर्डर पूछा गया है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको इनको अरेंज करना था, तो इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा सेकंड ऑप्शन था। चूंकि इस क्वेश्चन में अम्ल शक्ति से पूछा गया है, अतः आपको बता दें कि इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछे गए हैं दोस्तों, आपको याद रखना रखना है। पहला यह मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन ही व्यापम का कि आप बताइए अम्ल तथा क्षार की अभिक्रिया के फलस्वरूप खलिस्तान बनते हैं। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि अम्ल और क्षार की अभिक्रिया के फलस्वरूप लवण और जल बनते हैं। यह क्वेश्चन भी व्यापम के एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है। अब चूंकि यहाँ पर अम्ल और क्षार से संबंधित आप एक स्केल होता है जिसे हम पीएच स्केल बोलते हैं, अतः दोस्तों आपके बारे में सबसे पहले मैं पीएच स्केल के बारे में बता दूं कि आपको याद रखना है कि किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए एक स्केल विकसित किया गया जिसे हम पीएच स्केल कहते हैं। दोस्तों पीएच स्केल की वैल्यू जीरो से लेकर चौदह तक होती है। पीएच स्केल पीएच स्केल में पी का फुल फॉर्म पोटेंज अर्थात पुंसांश होता है, जो कि एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ होता है शक्ति। दोस्तों आपको याद रखना है कि पीएच स्केल को सर्वप्रथम लॉरेंस के द्वारा दिया गया था। पीएच स्केल की वैल्यू सामान्यतः जीरो से लेकर चौदह होती है। सात पर पीएच वैल्यू उदासीन होती है। दोस्तों आपको याद रखना है कि किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान खालिस्तान होता है। यह क्वेश्चन भी व्यापम की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि किसी उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है। अगर पीएच वैल्यू की मान सात से कम होता है तो उसे हम अम्लीय प्रकृति में इंक्लूड करते हैं। अगर पीएच वैल्यू की वैल्यू सात से अधिक अर्थात सात से चौदह के बीच में लाई करती है तो वहां उसको हम क्षारीय प्रकृति में ऐड करते हैं। वहीं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो कि सीधे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि बताइए नींबू के रस की पीएच वैल्यू कितनी होती है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि नींबू के रस का पीएच मान दो दशमलव दो, शुद्ध जल का पीएच मान सात, हमारे रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान दस तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान चौदह होता है। इस प्रकार पीएच वैल्यू से संबंधित एक दो फैक्ट जो कि व्यापम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं वो भी मैं आपको बता दूं। आपसे पूछा गया है कि बताइए जो पीएच वैल्यू रहती है वह अम्लीय वर्षा के रूप में कब होता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जब वर्षा के जल का पीएच मान छह दशमलव पाँच से कम हो जाता है तब उसे अम्लीय वर्षा कहा जाता है। अम्लीय वर्षा में अम्लीय वर्षा के कारण ही बहुत से जीवधारी या जलीय जीव जंतुओं की मृत्यु हो जाती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन जो कि तीसरा क्वेश्चन है आपको बताना है नमक द्वारा भोजन का संरक्षण खालिस्तान कहलाता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है the method of preserving foods by adding salt is called salting. तो इसका राइट आंसर हमारा लवणीकरण होगा। बढ़ते हैं चौथे क्वेश्चन की ओर और हमारा चौथा क्वेश्चन आपको बताना है कि सूर्य की ऊर्जा का स्रोत खालिस्तान है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कॉम्बिनेशन ऑफ लाइट न्यूक्ली अर्थात हल्के नाभिकों का संयोजन सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है। दोस्तों आपको याद रखना है कि सूर्य में हमेशा नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया होती है। आपको याद रखना है कि इसमें चार नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया वह अभिक्रिया होती है जिसमें दो या दो से अधिक मॉलिक्यूल मिलकर एक बड़ा मॉलिक्यूल बनाते हैं। इस अभिक्रिया को हम नाभिकीय संलयन अभिक्रिया कहते हैं। सूर्य से प्राप्त होने वाली ऊर्जा में हाइड्रोजन के आयन, हाइड्रोजन के छोटे छोटे मॉलिक्यूल मिलकर एक हीलियम का आयन बनाते हैं। इससे बहुत बहुत सारी ऊर्जा मुक्त होती है, जिसके कारण हमें सूर्य से ऊर्जा प्राप्त होती है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन हल्के नाभिकों के संयोजन सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है। वहीं अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए नाभिकीय बम किस पर आधारित होते हैं, तो दोस्तों आपको याद रखना है कि परमाणु बम परमाणु बम किस पर आधारित रहते हैं, तो दोस्तों आपको याद रखना है कि परमाणु बम नाभिकीय विखंडन पर आधारित होती हैं। बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन की ओर, और आज का हमारा पांचवा क्वेश्चन है, जब आप एक स्प्रिंग को संकुचित करते हैं तो इस प्रकार करते हो, स्प्रिंग की प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा खालिस्तान होगी। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसकी स्थितिज ऊर्जा बढ़ जाती है। इस प्रकार इसका राइट आंसर बढ़ती है होगा। दोस्तों आपको याद रखना है कि potential energy is equals to M G H होता है। साथ ही साथ हमें आपको ये बता दूं कि गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला जिसे हम जिसे हम इंग्लिश में काइनेमेटिक एनर्जी बोलते हैं, इसका केमिकल इसका formula one by two M V square होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और हमारा अगला क्वेश्चन आपको बताना है, यदि आप दूरस्थ स्थित बिंब ऑब्जेक्ट को उत्तल दर्पण के फोकस की ओर लाएं तो प्रतिबिंब का आकार खालिस्तान होगा। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसका आकार हमेशा बढ़ेगा, इंक्रीजिंग इंक्रीज होगा। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा सेकंड ऑप्शन है। दोस्तों इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे प्रतिबिंब से संबंधित, उत्तल दर्पण अवतल दर्पण, उसके लिए मुझे मेरे पास राइटिंग पैड नहीं है, अतः मैं आपको इसको नहीं बता सकता, इसको हमें समझना पड़ेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और हमारा अगला क्वेश्चन जो कि आपके यंत्र से संबंधित है, आपको बताना है the instrument से use to measure the pressure is called manometer. तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसका राइट आंसर मैनोमीटर है। दाब को मापने का यंत्र मैनोमीटर होता है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन एमिनोमीटर है। दोस्तों आपको याद रखना है कि एमिनोमीटर विंड के लिए, विंड स्पीड को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। विंड स्पीड तथा विंड प्रेशर को मापने के लिए एनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। हमारा सेकंड ऑप्शन दाब को मापने के लिए मैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। वहीं वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। हमारा थर्ड ऑप्शन गैल्वेनोमीटर है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि करंट करंट को मेजरमेंट करने के लिए अगर आपसे पूछा जाए कि करंट करंट को डिटेक्ट करने के लिए, करंट को करंट को मेजर करने के लिए गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। और हमारा फोर्थ ऑप्शन हाइड्रोमीटर, इसका प्रयोग स्पेसिफिक ग्रेविटी को फाइंड आउट करने के लिए किया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और हमारा अगला क्वेश्चन जो कि आपको बताना है, एशियाटिक बंद वन्य गधा पाया जाता है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि एशियाटिक वन्य गधा कच्छ के रण में पाया जाता है, जो कि गुजरात, भारत के गुजरात राज्य से संबंधित है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि ह्यूमन फिजियोलॉजी से संबंधित है, आपको बताना है कि प्रोटीन का संश्लेषण होता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि प्रोटीन का संश्लेषण राइबोसोम में होता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं दसवें क्वेश्चन की ओर और, हमारा दसवां क्वेश्चन आपको बताना है कि coal gas is a mixture of, कोयला गैस किसका मिश्रण होता है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि कोयला गैस मीथेन अर्थात C H four, carbon monoxide, C E O, C O तथा एच टू, इन दो तीनों का मिश्रण होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि ध्वनि में पानी का वेग खालिस्तान होता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि ध्वनि में पानी का वेग 1500 मीटर पर सेकंड होता है। बढ़ते हैं बारहवें क्वेश्चन की ओर और, हमारा बारहवां क्वेश्चन आपको बताना है कितने डाइन एक न्यूटन के बराबर होता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि ten to the power five dyne एक न्यूटन के बराबर होता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है निम्न अधातुओं में से कौन सा तरल रूप में पाया जाता है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि ब्रोमीन तरल रूप में पाया जाता है, चूंकि यहाँ पर अधातु के बारे में पूछा गया है, इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन है। दोस्तों ब्रोमीन से संबंधित मैं आपको बता दूं कि ब्रोमीन का परमाणु संख्या जिसे हम Z कहते हैं, Z से हम रिप्रेजेंट करते हैं, तो ब्रोमीन का परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक 35 होती है। वहीं इसका अगर आपसे एटॉमिक मास पूछ लिया जाए तो दोस्तों आपको याद रखना है कि ब्रोमीन का एटॉमिक मास लगभग 80 होता है। कभी-कभी आपसे जेल प्रहरी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में इलेक्ट्रॉन की संख्या, प्रोटॉन की संख्या तथा न्यूट्रॉन की संख्या से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं। अतः दोस्तों आपको या कुछ एलिमेंट्स के नाम तथा उनके सिंबल, एटॉमिक नंबर तथा एटॉमिक मास जरूर याद रखने होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि चौदहवां क्वेश्चन है, आपको बताना है निम्न में से कौन सा ऊष्मा का अच्छा सुचालक है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक हमारा मरकरी है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन होगा। दोस्तों आपको बता दें कि मरकरी का परमाणु क्रमांक 80 होता है, जिसका एटॉमिक वेट लगभग, जिसका एटॉमिक मास लगभग 201 होता है। इस प्रकार आपको याद रखना है कि मरकरी का सिंबल Hg है, इसका परमाणु क्रमांक जिसे हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं वो है 80 है तथा इसका एटॉमिक मास लगभग 201 है। दोस्तों आपको याद रखना है कि हमारी जो आधुनिक आवर्त सारणी है जिसे मोजली के द्वारा दिया गया था और उन्हें उनकी आधुनिक आवर्त सारणी के 17 समूह समूह में हेलोजन गैसें हैं जो क्रमशः फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन हैं।
दोस्तों आपको याद रखना है कि जो हमारा सेकंड ऑप्शन है यह ब्रोमीन है। इसका मैंने पहले ही आपको बता दिया कि इसका परमाणु क्रमांक 35 है तथा इसका भार 80 है या एटॉमिक मास 80 है। वहीं हमारा फर्स्ट ऑप्शन आयोडीन है। दोस्तों रेलवे में इससे संबंधित को आपको बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है कि बताइए आयोडीन का परमाणु क्रमांक क्या है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि आयोडीन का परमाणु क्रमांक तिरपन तथा इसका एटॉमिक मास या परमाणु द्रव्यमान 127 है। बढ़ते हैं पंद्रहवें क्वेश्चन की ओर और आज का हमारा पंद्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भाप से बलपूर्वक प्रतिक्रिया करता है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि मैग्नीशियम हमारा इसका राइट आंसर है, मैग्नीशियम भाप से बलपूर्वक प्रतिक्रिया करता है। बढ़ते हैं सोलहवें क्वेश्चन की ओर और हमारा सोलहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अंग पित्त रस उत्पन्न करता है? तो दोस्तों आपको याद रखना है इसका राइट आंसर लीवर है या यकृत है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन, स्टेनलेस स्टील किसका मिश्रण होता है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि स्टेनलेस स्टील में आयरन, निकल तथा क्रोमियम का मिश्रण होता है। स्टेन, स्टेनलेस स्टील में आयरन के साथ साथ निकल तथा क्रोमियम को मजबूती प्रदान करने के लिए मिलाया जाता है। यह क्वेश्चन भी व्यापम के एग्जाम में पूछा गया है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछा गया। बताइए कि स्टेनलेस स्टील में मजबूत मजबूती को प्रदान करने के लिए, स्ट्रेंथ को इंक्रीज करने के लिए हम किस एलिमेंट्स को मिश्र धातु को मिक्सअप करते हैं? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि निकल तथा क्रोमियम जो इसकी स्ट्रेंथ को इंक्रीज करते हैं, इसलिए इसमें मिक्सअप किए जाते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन आपको बताना है ह्यूमन फिजियोलॉजी से संबंधित है। The opening of urinary bladder is known as, मूत्राशय की खुली द्वार को खलिस्तान कहा जाता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसको हम मूत्र मार्ग या यूरिथ्रा यूरेथ्रा कहा जाता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन है, मूत्राशय की खुली द्वार को हम मूत्र मार्ग कहते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन जो कि उन्नीसवां क्वेश्चन है, आपको बताना है छिपकली, मेढक तथा मुर्गी सभी खलिस्तान है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि मुर्गी अंडे देती है, इस प्रकार इसका राइट आंसर अंड प्रजनन है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन जो कि आज का हमारा अंतिम बीसवां क्वेश्चन है, आपको बताना है निम्न में से कौन से ग्रहों के युग्म में CO2 अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड गैस पाई जाती है। तो दोस्तों आपको याद रखना है शुक्र तथा मंगल अर्थात वीनस एंड मार्स, इसका राइट आंसर है वीनस और मार्स अर्थात शुक्र एवं मंगल ग्रहों के में युग्म पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस पाई जाती है। दोस्तों इस प्रकार आज के साइंस के क्वेश्चनों का डिस्कशन यहीं पर समाप्त होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद। Thank you for watching my video.